यह आपके पास function दे रखा है AX प्लस B की power 2 और आपको इसका निकालना है anti-derivative लेकिन method of inspection से कोई भी direct formula प्लेस नहीं करना है मतलब आप अपने derivative वाले mind को refresh करिए और वहाँ से सोचें कि यह किसका D by DX होगा मतलब इसका anti-derivative निकालना है anti-derivative का मतलब क्या होता है कि इसको integrate करना है और integrate के साथ यह sign DX आता है बहुत लोग छोड़ देते हैं integration की sign लगाते है DX छोड़ देते हैं बड़ा loose approach होता है तो आप थोड़ा सा चीजों को care किया कर यह सुरू में जब आप से whole square है तो यह कुछ variable की power 2 है तो हम लोग जानते थे polynomial के term में कि x की power 5 का derivative x की power 4 होता है एक कम power आ जाती है ना nxn-1 करते हो अब 4 की 3 हो जाएगी 3 की 2 हो जाएगी तो यहाँ देखके एक idea लगता है हमें कि यह power 3 रहा होगा उसका derivative क्या हो गया है power 2 हो गया होगा तो इससे एक higher order रहा होगा यहाँ पर जो function होगा तो हम क्या consider करते हैं considering दीखे यही थोड़ा-थोड़ा clue होता है जिससे आप idea लेके कुछ आगे approach करते हो considering d by dx of ax plus b की power 3 है ना यह 3 क्यों लिया उसके बारे हमने बताया अब इसका differentiation करो गया तो यह chain rule लगेगा क्योंकि d by dx है x के respect में यह differentiate तो होगा नहीं है ना पहले आप क्या करोगे इसको differentiate करोगे cube को differentiate करोगे और फिर ax plus b को differentiate करोगे तो यह आजाएगा आपका 3 nx n minus 1 ठीक है और अंदर जो भी है वो ax plus b है और फिर क्या करते है d by dx आप अंदर वाली चीज़ को differentiate करेंगे which is ax plus b ठीक है तो यह क्या आजाएगा आपका 3 ax plus b का whole square और यहां से ax का a हो जाएगा और b एक constant quantity है तो b का 0 हो जाएगा तो यह आगया a ठीक है तो d by dx ही हो गया आपका d by dx आ ax plus b का whole cube ठीक है तो देखिए आपका काम तो बना थोड़ा सोचा आपने लेकिन वो perfect step नहीं आई उसके लिए आप देखिए यह क्या है आपके पास ax plus b का whole square चाहिए था हमें सिर्फ हमें सिर्फ इससे मतलब था यह किसका derivative है और यह लोग भी 3 a divide करोगे तो यह 3 3 cancel हो जाएगा यह और यह cancel हो जाएगा मतलब 3 a उधर चला गया यह यह का लिजी हमने transfer कर दिया उस तरफ जो भी आपकी सोच है calculation के लिए ठीक है यह आपका हो गया अब हमें जो हमें चाहिए था वो मिल गया जिस function का हम क्या कर रहे थे inspection कर रहे थे कि कौन सा function यहा पर होगा उसका inspection हो चुका है ठीक है वो कौन है यह है तो इसका मतलब यह हुआ कि nt derivative of ax plus b का whole square that is equals to dx that is equals to ax plus b का whole cube upon क्या हो जाएगा यह 3a है ठीक है that is your answer